Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ, साइकोथेरेपिस्ट हूँ और Kelkar Tulankar psychiatry nursing home Ghodbunder Thane में, मुंबई महाराष्ट्र में एज अ साइकेट्रिस्ट कई सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। आज हम epilepsy के बारे में बात करेंगे। epilepsy को seizure disorder भी कहा जाता है, कन्वल्जन भी कहा जाता है और सादी भाषा में अगर बोला जाए तो फिट्स बोलते हैं या मिर्गी का झटका बोलते हैं या अपस्मार भी बोला जाता है। जनरली ये जो प्रॉब्लम है ये पकड़ में आना थोड़ा कठिन है क्योंकि काफ़ी लोगों को इसके बारे में जानकारी ही नहीं है। काफ़ी काफ़ी सालों तक आ, मिर्गी के झटके आते रहते हैं लेकिन उनके रिश्तेदारों को पता ही नहीं होता और वो भूत बाधा या फिर काला जादू समझ के जादू टोना और ये सब बुआ और ये जब सब करते रहते हैं और उसका इलाज होता ही नहीं है। तो ये जो फिट की बीमारी है ये किसी को भी कभी भी, स्त्री रहो, पुरुष रहो, बच्चा रहो, बूढ़े रहो, कौन से भी उम्र में हो सकती है। ऐसा देखा गया है कि वन परसेंट लोगों में फिट का बीमारी है। जनरली ये जो फिट का बीमारी है ये इसके कारण क्या है और ये कैसे होता है, तो आ, पहले हम देखेंगे कि आ, ये फिट का जो बीमारी है ये क्यों होता है। एक्चुअली देखा जाए तो हमारा जो brain है वो एक पूरा एक यूनिट करके काम करता है। जो सिग्नल्स निकलते हैं वो एक साथ सब सब जगह के लिए निकलते हैं। किसी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से ये जो सिग्नल्स है वो अलग-अलग शूट होते हैं, एक साथ जो शूट होने चाहिए, और इसकी वजह से फिर ये seizure यानी फिट आती है। अब इसके अलग-अलग रीजंस है, जैसे कि आ, किसी को ट्यूमर हो गया brain में तो फिट आ सकती है, खून की गांठ हो गई फिट आ सकती है, इन्फेक्शन हो गया brain में तो भी फिट आ सकती है, एक्सीडेंट हो गया तो फिट आ सकती है। ऐसे अलग-अलग कारण हैं। लेकिन कुछ लोगों में ऐसा भी होता है कि कोई कारण नहीं है फिर भी फिट आती है, अचानक से एकदम से फिट आना शुरू हो जाता है, उसका कोई भी कारण कहीं भी दिखाई नहीं देता है। आ, कुछ लोगों में ऐसा होता है कि बाकी कोई कारण नहीं रहा तो भी हेरिडिटी यानी फैमिली हिस्ट्री भी एक कारण है कि घर में किसी को तो भी फिट आती है, या मम्मी पापा को आती है, भाई बहन को आती है, या दादा दादी में आती थी या आती है, तो ऐसे हेरिडिटी भी एक कारण है।
अब फीट का जो है ये अलग-अलग प्रकार की हमको देखने को मिलती है। इसमें है जनरलाइज्ड फीट्स आना, जनरलाइज्ड seizure disorder, और दूसरा है पार्शियल seizure disorder. तो जनरलाइज्ड जो है यानी एक साथ brain एक्टिविटी शुरू हो जाती है, इसलिए उसको जनरलाइज्ड बोला जाता है। और पार्शियल यानी एक भाग में brain के एक्टिविटी शुरू हो जाती है, इसलिए उसको पार्शियल बोला जाता है। जो जनरलाइज्ड है उसमें अलग-अलग प्रकार है, जैसे टोनिक क्लोनिक है, मायोक्लोनिक है, एब्सेंट seizures है। तो ऐसे अलग-अलग प्रकार है। टोनिक जो जनरलाइज्ड है जिसमें टोनिक क्लोनिक कन्वल्जन्स आते हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, लेकिन इसमें मैं आपको एब्सेंट seizures के बारे में बताना चाहती हूँ। ये एब्सेंट seizures में प्रॉब्लम क्या होता है कि जनरलाइज्ड जैसा जो पिक्चर है यानी पूरा आदमी बेहोश होना वगैरह ऐसा होता नहीं है। इसमें क्या होता है, जनरली ये बच्चों में शुरू होता है यानी स्कूल गोइंग किड्स, और अचानक से वो बच्चा कुछ एक्शन करते करते रुक जाता है और वो सडनली फिर उसको अगर किसी ने जगाया, उसमें से उसको होश में लाने की कोशिश की क्या हुआ, तो वो बच्चा बोलता है कुछ नहीं, क्या हुआ मुझे तो मालूम नहीं क्या हुआ। तो ऐसे खाते खाते वो रुक जाता है या खेलते खेलते रुक जाता है, या फिर मस्ती करते करते रुक जाता है, पढ़ाई करते लिखते लिखते रुक जाता है, और फिर एकदम से सडन से उसको समझ में आता है अरे मुझे क्या हो गया था, उसको भी नहीं समझ में आता कि क्या हो रहा है। इसको एब्सेंट seizures कहते हैं। उसके साथ मैं आपको एक केस बताती हूँ कि आ, कुछ महीने पहले मैं एक रिमोट एरिया में विज़िट के लिए जाती हूँ। वहाँ काफ़ी दूर दूर से लोग treatment के लिए आते हैं। तो एक लेडी मेरे पास आई, उसका ऑलमोस्ट एज था 25-26 और ऑलमोस्ट पाँच छः साल से उसको प्रॉब्लम था। अब प्रॉब्लम क्या था उसका, जब हस्बैंड उसको लेके आया तो उसका कहना था कि इसको ये पागल जैसे करती है, इसको कुछ समझ में नहीं आता ये क्या कर रही है, ऐसा उसका कहना था। डिटेल हिस्ट्री लेने के बाद पता चला कि वो सडनली कुछ भी काम करते करते उड़ जाती है और वो निकल पड़ती है घर से बाहर। वो उसको भी समझ में नहीं आता कि वो कब निकल पड़ती है, और वो चलते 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 कहीं जाके वो रुक जाती है और सडनली उसको फिर कुछ देर बाद होश आता है और उसे समझ में नहीं आता कि यहाँ कैसे पहुंची है वो। वो यही समझती है कि अरे मैं तो घर में थी, यहाँ कब कब कैसे पहुंच गई मैं, और फिर वो खुद चल के घर आ जाती है। या फिर एक दो बार ऐसे हुआ कि रिलेटिव्स ने उसका पीछा किया कि ये कहाँ जा रही है, क्या कर रही है, तो उसके रिलेटिव्स का कहना यही था कि ये चलते रहती है चलते रहती है और उसको कुछ पता नहीं रहता कि आजू बाजू उसको कुछ से कोई बात कर रहा है, उसको कोई समझ में नहीं आता, उसको आवाज़ भी दिया तो भी उसको सुनाई नहीं आता। और फिर एक 10-15 मिनट बाद चलने के बाद फिर वो कहीं रुक जाती है और थोड़ी देर बाद उसको फिर समझ में आता है कि अरे मैं कहाँ हूँ। तो ये भी एक प्रकार का epilepsy है, ये फिट का बीमारी है। ये काफ़ी दिनों तक काफ़ी लोगों के पकड़ में ही नहीं आया, इसका निदान ही नहीं हुआ। जब मेरे पास वो patient आई तो वो काफ़ी डॉक्टर यानी छोटे मोटे डॉक्टर कर चुकी थी, लेकिन आ, वो पकड़ में नहीं आई। फिर मैंने उसको उनको बताया कि ये कोई मेंटल प्रॉब्लम नहीं है, ये फिट का बीमारी है और इसका आप treatment करो तो ये नॉर्मल आ जाएगा। उनको विश्वास ही नहीं हुआ कि ऐसा भी होता है फिट का बीमारी। तो मैंने दवाई शुरू की और उसमें काफ़ी फ़र्क आया, उसकी फिट पूरी तरह बंद हो गई और वो एकदम से अच्छे से दवाई पे मेंटेन्ड है, उसको वो सब बंद हो गया। तो ये भी एक प्रकार का फिट का बीमारी है। अब ये था जानकारी अलग अलग फिट के टाइप्स की और उसके डिटेल्स में, जैसे मैंने बोला कि जनरलाइज्ड फिट और उसका treatment, इन्वेस्टिगेशंस क्या क्या है और उससे रिलेटेड क्या खबरदारी पेशेंट्स ने लेनी चाहिए, ये मैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो ये वीडियोस का उद्देश्य है कि लोगों तक मानसिक बीमारियों के बारे में और उससे रिलेटेड बीमारियों के बारे में जानकारी पहुंचे और आ, उनके मन की जो गलतफहमियां हैं वो दूर हो। आप वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिए। इसके बारे में आपको कुछ भी डाउट्स हो, कुछ बात करनी हो तो आप हमारे Kelkar Tulankar psychiatric nursing home के कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine five zero three three zero nine six one nine. नमस्ते।